Hey guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी सिंपल सा फेस मास्क। इस फेस मास्क को आप अप्लाई करेंगे तो आपके फेस से Suntan पूरी तरह से रिमूव हो जाएगी, या फिर आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा डलनेस हो चुकी है, डार्क स्पॉट्स हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं अब तो समर सीजन स्टार्ट हो चुका है और समर सीजन में जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती है वो है हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा टैनिंग हो जाती है, हमारा फेस पहले की तरह, हमारी स्किन पहले की तरह ग्लो नहीं करती है, ना ही हमारा कलर कॉम्प्लेक्शन पहले की तरह रहता है। बाहर निकलने की वजह से हमारा जो कलर है वो डल होना शुरू हो जाता है। तो आप इस फेस मास्क को बनाइएगा घर पे ही और इसको आप यूज़ करिएगा। डेली भी आप यूज़ कर सकते हैं। नेचुरल चीज़ें कभी भी हमारे फेस पे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं करती हैं, तो आप इसको ज़रूर यूज़ करिएगा। देख लेते हैं इसको हमें किस तरह से प्रिपेयर करना है। हाँ जी, तो इस Facepack को बनाने के लिए हमारा फर्स्ट इंग्रेडिएंट है पोटैटो जूस, यानी कि आलू का आलू लेना है हमें, उसको अच्छे से ग्रेट कर लेना है। उसके बाद इस तरह से आपको जूस मिल जाएगा। टू टेबल स्पून के करीब आप इसको ले लीजिए। ये क्या करेगा, हमारे स्किन से Suntan को रिमूव करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। इसके बाद हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है टोमेटो जूस। तो टोमेटो जूस को भी मैं इसी में मिक्स कर देती हूँ। इस तरह से स्क्वीज़ कर लें आप। वन टेबल स्पून के करीब हमें इसका जूस ये मिल जाएगा। अब हमारा थर्ड इंग्रेडिएंट है लेमन जूस। लेमन जूस में विटामिन सी होता है और ये हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल इंग्रेडिएंट है। आप इसका इस्तेमाल समर सीज़न में ज़रूर किया करें। आपकी स्किन पे कभी भी डार्क स्पॉट्स या फिर आपकी स्किन अगर डल नज़र आने लगती है तो ऐसा नहीं होगा। अब इसके बाद हमारा फोर्थ और लास्ट इंग्रेडिएंट है मुल्तानी मिट्टी पाउडर। तो मैंने यहाँ पे एल्प्स गुडनेस की मुल्तानी मिट्टी यहाँ पे इस पर ऐड कर दी है वन टेबल स्पून के करीब। अब हमें क्या करना है, इन सभी चीज़ों को हमें कर देना है मिक्स। ये जो फेस मास्क है ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अच्छा है। हर तरह की स्किन वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तब आप इसमें थोड़ा सा हनी भी ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ कोई ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे भी इसको अप्लाई कर सकते हो। लेकिन फिर भी अगर आपकी स्किन आपको लगता है बहुत ज़्यादा ड्राई है तब आप इसमें थोड़ा सा हनी ऐड कर सकते हो। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हमें इसको अप्लाई करना है। सबसे पहले हमें अपनी स्किन को क्लीन कर लेना है। आप रोज़ वाटर से अपनी स्किन को अच्छे से क्लीन कर लें। उसके बाद इसको अपने फेस पे अप्लाई कर लें, या फिर जहाँ भी आपको बहुत ज़्यादा Suntan हो गई है, कलर आपका बहुत ज़्यादा इवन हो चुका है, वहाँ पे आप इसको अप्लाई कर लेंगे। उसके बाद जब ये ड्राई हो जाएगा 15 टू 20 मिनट्स के बाद आप इसको वॉश कर लेंगे। उसके बाद आप जो भी मॉइस्चराइज़र या जो भी आप अप्लाई करते हैं वो आप कर सकते हैं। इस फेस मास्क को आप हफ़्ते में दो से तीन बार अप्लाई करिए, या फिर बहुत ज़्यादा अगर आपके फेस पे Suntan की प्रॉब्लम है तब आप इसको डेली यूज़ कर सकते हो, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे। मैं तो इसको समर सीज़न में डेली यूज़ कर लेती हूँ, मेरी स्किन पे बहुत अच्छी तरह से ये वर्क करता है। तो आप भी इसको यूज़ करिएगा और फीडबैक मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।